श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप लोग? I hope कि अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे और मैं भी ठीक हूँ। थोड़ा सा ठीक नहीं हूँ, तबीयत थोड़ी डाउन हो रखी है और दोनों बच्चे स्कूल गए हैं और टाइम हो रहा है साढ़े बारह बजे। तो मैं बना रही हूँ खाना और सारा घर का काम हो चुका है, मैं नहा भी चुकी हूँ और बाबू को लेने स्कूल जाना है तो तैयार हो गई हूँ। उसको लेने तो डेढ़ बजे जाना है, लेकिन मैं साढ़े बारह बजे ही तैयार हो चुकी हूँ। तो ना घर में कोई नहीं होता ना जब, तो बहुत ज़्यादा बोरियत आती है। जब बच्चे आ जाते हैं तो फिर धमा चौकड़ी मचने लगती है। और जो मैं सात घोड़ों की पिक्चर लाई थी ना, वो वहीं पे टंगी हुई है। मेरा साहस नहीं हो रहा कि मैं उसको टांग दूँ कहीं पे, वहीं पे रखी हुई है वो। और अब मैं अपने आप ही टांगूंगी इसको। ये चढ़ा दिया है मैंने दाल और भात। और दिन में ना दाल चावल ही खाते हैं, बच्चों को भी अच्छा लगता है। और ये उसमें पतीले में रख दिया है मैंने चावल, खुले ही चावल बनाती हूँ मैं। और इसमें रख दिया है मैंने दाल अरहर मलके की। तो बस यही पसंद है बच्चों को। और आज मैंने कपड़े भी नहीं धोए हैं, तो बाहर का मौसम ना आज ठीक ठाक ही हो रखा है, बारिश आने को हो रखी है। ये कल परसों के कपड़े हैं, लेकिन ये सूख ही नहीं रहे, इतना वो हो रहा है। और यहाँ पर तेड़ों के जो पत्ते हैं ना, वो बड़े बड़े होते जा रहे हैं। ये देखिए, डर भी लग रहा है इसकी बेल को देख के। आजकल ना हमारे उत्तराखंड में इसी तरीके के सांप लौटते रहते हैं घास के अंदर, हरियो बोलते हैं उनको, और वो डंक भी मारते हैं कभी कभार। और ये मैं अपने मायके से लाई थी फूल, तो ये फूल भी ना सुबह इन पे कलियां थी और अभी खिल चुके हैं। बहुत प्यारे लग रहे हैं, देखो बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, बहुत अच्छे खिलते हैं ये। पता नहीं ये थोड़ा सा लुप्त होता जा रहा है। अभी इन गमलों को भी मैं अब सेट करूंगी। और तड़ू तो इतना ज़्यादा फैला हुआ है, इसकी जो वो है ना, ये देखिए, एक तो ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, एक ये है, मतलब जितने मैंने लगाए थे ना वो सब हो हो गए। और इन्होंने ना करी पत्ते का जो पेड़ है वो भी लिपेट लिया है अपने आगोश में। और तुलसी माता भी बहुत अच्छी हो रखी है, पहले सूख गई थी, अब हरी होने लग गई है बरसात में। एलोवेरा भी बहुत अच्छा हो गया है। अब इस एलोवेरा को ना मैं दूसरे गमले में शिफ्ट करूंगी, इस पे इसके लिए ना जगह नहीं हो पा रही है पर्याप्त। और ये देखिए, ये लकी प्लांट, ये मेरी दीदी ने दिया था, उसके घर से लाई थी मैं ये। चलिए, और मैं बैठ गई हूँ यहाँ पर आप लोगों के दो चार कमेंट करने के लिए। किसी ने कमेंट किया था कि दीदी जब हम लोग कमेंट करते हैं तो आप ना नाम लेके बोल दिया करो कि इसका कमेंट है और ये लिखा है, तो हमें बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने सोचा कि मैं पढ़ दूं। और अब ये दूसरे फ़ोन में ना, पता क्या करती हूँ मैं, जिस फ़ोन से मैं वीडियो बना रही हूँ ना, तो उसी फ़ोन में कमेंट आते हैं और उससे स्क्रीनशॉट लेके इसमें डालती हूँ और फिर पढ़ती हूँ, नहीं तो मुश्किल हो जाता है। तो बच्चों के वजह से ना पासवर्ड लगाया रहता है मेरा <laughs> क्योंकि उनको आजकल फ़ोन बिल्कुल नहीं देती हूँ मैं, और हाथ भी नहीं लगाने देती हूँ अपने फ़ोन पे, खासकर जब पापा का ये फ़ोन आता है रात को, यानी कि पापा आते हैं जब ऑफिस से, तो तभी वो अपने पापा के फ़ोन पे छेड़ते हैं। और अभी ये ना बहुत ज़्यादा हैंग होता है, ये देखिए वो खुल ही नहीं रहा है। हम दोनों की फ़ोटो लगी हुई है इस पे। <laughs> और मैं नहाई हूँ तो इसलिए मैंने अभी बाल नहीं बनाए हैं, और पसीना इतना ज़्यादा आ रहा है, मैं भूल गई कि पंखा भी चलाना है। पहले फैन ऑन कर देती हूँ। मैंने कर लिया है फैन ऑन। अरे लोडिंग ही हो रहा है, पता नहीं कब से हो गया। कम कर देते हैं आप लोगों को ना, नहीं तो पंखा की हवा, उससे पंखा की आवाज़ से सुनाई नहीं देगा। और जो मेरी भाभी लगती है या मैं उनकी भाभी लगती हूँ, पता नहीं, वो बिल्कुल भी ये नहीं बता रहे कि वो है कौन। उन्होंने लिखा है कि आप सबको सबसे पहले सावन की बधाई, पूरे परिवार को अच्छे ब्लॉग दिखाते हो, खास के घर की चीजें और आ, गाना के तो मायके की याद दिला दी। आवाज तो इतनी प्यारी है, हमेशा ऐसे ही खुश रहो। और रीड मोर है, मैं भूल गई इसको पूरा खोलना। हिमाचल वाली अनु, इनने कमेंट किया है, राधे राधे दीदी जी, धन्यवाद दी, आपने मेरी फरमाइश पूरी की, आ, बहुत अच्छा गाया आपने, सच्ची में आवाज आपकी बहुत अच्छी है, हर बार की तरह आज का ब्लॉग भी बहुत अच्छा है। आ, आपने मुझे हर वीडियो में, आपसे मुझे हर वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है, तो आप लोगों का दिल से, आपका दिल से धन्यवाद कि आपको मेरे ब्लॉग में वो सब दिखाई देता है कि जो आप सीख रहे हो। वैसे मेरे ब्लॉग इतने अच्छे नहीं होते, अच्छे होते तो थोड़ा सा व्यूज <laughs> और आते, पर मैं ये सोचती हूँ कि कोई बात नहीं, अभी शुरुआत है ना, धीरे धीरे हो जाएगा। आरती बिष्ट, राधे राधे कृष्णा कृष्णा जी मेरा लड्डू गोपाल, मतलब ये हर वीडियो में राधे राधे का ही स्मरण करती रहती है, तो आपको दिल से भी राधे राधे। और सना डायर लिखती हैं, कबू को भी दिखाया करो वीडियो कॉल पर, तो मैं कोशिश करूंगी अपनी मम्मी के लिए वीडियो कॉल करूंगी और कबू से बात करवाऊंगी आप लोगों की, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। और आप कबू से बहुत प्यार करते हैं, इसके लिए धन्यवाद दिल से। और शांति डबराल कहते हैं, बहुत अच्छा गाते हो आप, बहुत अच्छा वीडियो, thank you Shanti Dabral ji. क्या आवाज है यार आपकी। <laughs> दीपा बिष्ट लिखती है, क्या आवाज है यार आपकी, thank you, आपको मेरी आवाज अच्छी लगी काम चलाने के लिए, है ना। साक्षी पुंडीर जी कहती हैं, मुझे आपका बोलना बहुत अच्छा लगता है दी, मैं ना आपके ब्लॉग के ब्लॉग अच्छा आपके ब्लॉग का इंतजार में रहती हूँ, तो thank you साक्षी, बहुत बहुत धन्यवाद। और ईश्वर आपको खुश रखे सबको, जिन्होंने कमेंट किए हैं और जिन्होंने कमेंट भी नहीं किया है कोई बात नहीं, देखते तो है ना, तो उनको भी। बहुत ही सुंदर शोभा बौखंडी, ये मेरी दीदी है, बुआ की बेटी। और एक भाई जी लिखते हैं, रमेश गुसाई है उनका नाम, तो उन्होंने लिखा है बहुत सुंदर आवाज, कबू को जब आप कबू बोलते हो ना तो कबू बड़े प्यार से बोलती है हाँ। <laughs> उसका वो प्यार से हाँ बोलना हमें बहुत अच्छा लगता है। आपका धन्यवाद। और कबू ना ऐसे ही बोलते हैं, जब हम उसको बोलते हैं ना कि कबू या कविता, तो हाँ बड़े अच्छे से बोलती है। और सीमा आर्या, ये तो बहुत मतलब ना कुछ कुछ लोग ना, वैसे सारे लोग ही अच्छे हैं, लेकिन सीमा आर्य जी लिखती है बहुत सुंदर आवाज है बेटा आपकी, तो आपको ना दिल से प्रणाम, आपके चरणों में दिल से प्रणाम। और आप ना कमेंट करते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, और आपको मेरे ब्लॉग भी अच्छे लगते हैं, आप मेरा साथ दे रहे हैं, तो आपका दिल से धन्यवाद और जिंदगी भर धन्यवाद। गीता पांडे जी भी लिखती हैं बहुत सुंदर आवाज है आपकी, तो thank you Geeta जी आपको भी। और और कमेंट भी मैं पढ़ने की कोशिश करूंगी कल की वीडियो में, थोड़ा थोड़ा जिस जिसके कमेंट आए हैं ना, तो हर ब्लॉग में मैं थोड़ा थोड़ा पढ़ूं तो मुझे अच्छा लगेगा। और कैसी वीडियो बनानी है, किस टाइप की बनानी है, जरूर ब्लॉग में बताना। और बहुत सारे ऐसा होता है ना कि काम के साथ साथ दिमाग में नहीं आता है कि इस चीज पे, इस टॉपिक पे वीडियो बना दो। काम तो हम सुबह से शाम तक ढेर सारा करते हैं, लेकिन सूट हम कुछ कुछ ही कर पाते हैं। जैसे कि अब पूरा घर का काम कंप्लीट हो गया है, पूरा घर का काम कंप्लीट हो गया है और नहा धो के खाना मैंने रखा है गैस पे, तो अब बैठी हूँ मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ बातें करने में। तो बस थोड़ा सा तबीयत भी मेरी ढीली चल रही है। पता क्या हुआ कल, स्लेब के ऊपर ना चावल के कट चावल का कट्टा और आटे का कट्टा रहता है। पहले पहले तो जैसे आटा घर में आता है तो उसको ड्रम में मैं डाल देती हूँ, चावल घर में आते हैं और ड्रम में डाल देती हूँ, जो बचता है ऊपर रख देती हूँ। तो ड्रम ना बीस किलो के पच्चीस किलो के हैं, तो थोड़ा थोड़ा बच जाता है उन कट्टों में। और वो चावल थोड़ा सा भारी थे, चावल का पूरा तीस किलो का कट्टा था, तो ये शायद पंद्रह बीस किलो का है जो ड्रम है, और पाँच दस किलो उसमें बच गए थे। तो मैं ना ऊपर स्लिप में चढ़ के उसको उठा रही थी, चाहे जोर पड़ा होगा चाहे पता नहीं क्या हुआ होगा। तो यहाँ पर ना चेस्ट में थोड़ा सा दर्द हो रहा है मेरा, डर भी लगता है ना, ये चेस्ट वाला दर्द अच्छा नहीं होता, पता नहीं है ना, तो डर भी लग रहा है मेरे को और मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। अभी मैंने पैरासीटामोल भी खा लिए, तब भी पता नहीं मतलब इनकम्फर्टेबल फील हो रहा है मेरे को। और जब मुझे थोड़ा सा वैसे अंदरूनी चीजें जैसे बुखार आ गया, जुकाम लग गया, कितने कितने दिनों तक रह जाता है ना, तो मुझे टेंशन नहीं होती है। लेकिन अंदरूनी जब चीजें होती है ना तो थोड़ा सा घबराता है इंसान। अब मेरे ना घबराने की बहुत जल्दी आदत है कि मतलब चेस्ट के अंदर क्यों दर्द हो रहा है, या जैसे पेट में अगल इधर बगल में अगल में, तो मुझे लगता है जैसे किडनियों का मुझे ना वैसे ख्यालात आने लगते हैं। तो काम तो मैंने पूरा किया, ए टू जेड काम किया, जबकि एक्स्ट्रा काम किया आज मैंने।
बाबू के ये जो पार्टी वियर कपड़े हैं ना, तो ये मैंने सारे संभाल के रखे हैं। अपनी बहन की शादी में से आई तब तक मैंने पार्टी वेयर जो कपड़े हैं वो बेड में नहीं रखे थे, अलमारियों के अंदर ही थे। तो अलमारियों के अंदर मैं नहीं रहने देती हूँ कपड़ों को। मैं क्या करती हूँ कि जो पार्टी वेयर कपड़े होते हैं कभी कभी के पहनने होते हैं, उनको अलमारी से निकाल के बेड के अंदर रख देती हूँ, पन्नियों के अंदर, कि मतलब ये कभी कभार चाहिए अलमारी में ना, नहीं तो बच्चे वो करते गंजा मंजी कर देते हैं, हमारे गढ़वाली में बोलते हैं गंजा मंजी। <laughs> तो काम तो मैंने आज एक्स्ट्रा किया, लेकिन मैं काम में उलझा रही थी अपने आप को। तो चलिए अभी मैं बाबू को लेने जाऊंगी, उसका टाइम हो जाएगा डेढ़ बजे। खाना भी मेरा बन चुका है, तो अभी थोड़ा बहुत जरा टीवी देखूंगी, टीवी खोलूंगी किस किस के ब्लॉग आए हैं। ऐसा नहीं है कि हम भी ब्लॉग बनाते हैं तो हम किसी के ब्लॉग नहीं देखते हैं, बहुत सारे मेरे फेवरेट ब्लॉगर हैं जिनका कि मैं वीडियो देखती हूँ। तो मैं आ गई हूँ बाबू को लेके और बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है, पसीना पसीना हो गए हैं। और मैं आप लोगों को एक और अपडेट दे देती हूँ, संडे को मैं लाइव आऊँगी नौ बजे, तो आप लोग सब लोग आना और वहाँ पर फिर बातें करेंगे ढेर सारे। जो भी आप लोग लाइव में जो भी आप लोग लाइव में क्वेश्चन पूछेंगे तो वहाँ पर बहुत अच्छे से हमारी बातें होंगी और मैं आप लोगों को फेस टू फेस कोई भी आंसर दूंगी किसी भी बात का। तो आप लोग लाइव में ज़रूर आना, ज़रूर ज़रूर आना संडे को रात के नौ बजे, तो ज़रूर आना, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। और मेरी बहुत सारी बहनें जुड़ी हुई हैं मेरे से, तो आप लोगों से पहली बार मुलाकात होगी लाइव वीडियो में, और जो भी पूछोगे ना वहाँ पे फिर मैं अच्छे से आंसर दूंगी, क्योंकि और वीडियो में देना मुश्किल हो जाता है ना। तो चलिए हम ढेर सारी बातें करेंगे। तो I hope आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगेगी। मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ यहाँ पर और मिलती हूँ आप लोगों को एक और अच्छी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण, जय श्री राम।